नमस्कार, Global Herald News में आपका स्वागत है। मैं कृतिका जैन और आइए नजर डालते हैं अभी की ताजा खबरों की ओर। इंदौर अहमदाबाद हाईवे पर फूलमाल तिराहे पर यातायात पुलिस ने गुजरात के राजकोट से रतलाम जा रही कैंपर गाड़ी से दो सौ तिहत्तर किलोग्राम चांदी के आभूषण जब्त किए। इन्हें गाड़ी में बाेनट के अंदर पिछली सीट के नीचे और सामान रखने के पीछे के कैबिन के फर्श के नीचे से गुप्त जगह बनाकर छिपाया गया था। इनकी कीमत लगभग एक करोड़ सत्रह लाख रुपए मानी जा रही है। गाड़ी में सवार तीन लोगों को हिरासत में लिया गया है। शनिवार सुबह आठ बजे यातायात थाना प्रभारी कोमल मीना और उसकी टीम को ये गाड़ी मिली। चांदी पकड़ने के बाद व्यापारी भी थाने पहुंचे और कहा, ये सबके बिल हैं। इस पर पुलिस ने कहा, कोर्ट में पेश करें। एसपी विनीत जैन का कहना है कि गाड़ी से आभूषणों से संबंधित एक भी दस्तावेज नहीं मिले। हम इस बारे में आयकर और जीएसटी के अफसरों को खबर करेंगे। अभी की खबरों में फिलहाल इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए Global Herald News के साथ। धन्यवाद।